AMD Zen 3 Ryzen 5000 series new CPUs।
So today, we're here to talk about our brand new CPU core. You've all been waiting for it. It's all about Zen 3. And with Zen 3, we focused again on bringing the best to the PC market.
इस अनाउंसमेंट के साथ ही AMD ने इंटेल को पूरी तरीके से ख़त्म करने की, यानी क्या बोलना चाहिए, एक तरीके से बर्बाद करने की तैयारी कर ली है। आप विश्वास नहीं करेंगे, currently Intel is nowhere near to AMD in terms of performance, in terms of physical core count, कहीं भी नहीं लगता है इंटेल। जो ताज था इंटेल के पास, ताज था मतलब क्या बोलना चाहिए, जो क्राउन था, USP था, यूनिक सेलिंग पॉइंट था इंटेल का कि उनकी जो सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है और जो गेमिंग परफॉर्मेंस है, they are building the fastest gaming chip, वो भी Zen 3 के लॉन्च होने के बाद चला जाएगा। I don't know कि इंटेल अभी क्या सोच रहा होगा, मतलब अपनी बर्बादी का तमाशा देखना इतना आसान नहीं होता और वो इंटेल अभी कर रहा है, क्योंकि उनका जो 11 जनरेशन रॉकेट लेक आने का है डेस्कटॉप प्रोसेसर में, वो भी Q1 2021 में आएगा और वो अगेन 14 नैनोमीटर में रहेगा, 10 नैनोमीटर में नहीं रहेगा, क्योंकि जो उनका 10 नैनोमीटर वाला जो विलो कोव आर्किटेक्चर है वो 14 नैनोमीटर में बैकपोर्ट करेंगे, तो कंप्लीट एक मैस है, पता नहीं घुमा फिरा के हमको क्या मिलने वाला है, क्या परफॉर्मेंस मिलेगी, थर्मल ये वो दुनिया भर का। इंटेल अभी बिजी है 14 नैनोमीटर के साथ, तो उसको वहीं रहने देते हैं। हम अभी नए चिप्स के बारे में बात करते हैं, इंटेल के बारे में बाद में कहीं बात करेंगे। एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस बार AMD ने परफॉर्मेंस के साथ साथ प्राइस भी बढ़ाई है। अब प्राइस के ऊपर मैं AMD को ब्लेम करूं या फिर मैं कुछ नहीं बोल सकता यार AMD को। अब जिसको बेहतरीन परफॉर्मेंस चाहिए, बेहतरीन में से बेहतरीन, वो 5000 सीरीज़ के साथ प्रीमियम पे करेगा, नहीं तो वो 3000 सीरीज़ परचेस करे, वो भी चिप्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, वो जो प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। इस तरीके से AMD शायद दोनों सीरीज़ को साइमल्टेनियसली यानी एक साथ बेच पाएगा, सेल कर पाएगा दो अलग अलग प्राइस सेगमेंट में रख के। अब I don't think so कि जो 3000 सीरीज़ के चिप्स हैं उनकी जो प्राइस है वो सिग्निफिकेंट ड्रॉप होगी या फिर थोड़ी बहुत भी कम होगी, थोड़ी बहुत हुई तो हुई, नहीं तो नहीं हुई, तो दोनों अलग अलग सेगमेंट में रह के बिक सकते हैं। वैसे भी जो 3000 सीरीज़ की जो प्राइस है वो शॉर्टेज के कारण, मतलब सप्लाई के कारण वैसे ही थोड़े बढ़े हुए मिलते हैं इंडिया में, तो देखते हैं आप 5000 और 3000 दोनों के साथ क्या होता है। Now Zen 3 CPUs को अगेन TSMC के 7 नैनोमीटर में बनाया गया है और यहाँ पर अकॉर्डिंग टू AMD उनका जो 5 नैनोमीटर वाला जो Zen 4 architecture है वो इन डिज़ाइन है और ऑन ट्रैक है, तो इस पॉइंट को भी आप नोट करिएगा। और उनका जो न्यू Zen 3 वाला 7 नैनोमीटर है उसको भी ऑप्टिमाइज किया गया है और Zen 3 new architecture के वजह से यहाँ पर हमें टोटल ओवरऑल चिप में CPU में हमें 19% का IPC gain मिलता है। देख रहे हो नंबर 10% 15% समझ में आता है, लेकिन यहाँ पर जो 19% का IPC gain AMD निकाल के दिया अपने Zen 3 के साथ में, जो कि एक ह्यूज नंबर है, एक बड़ा एक सिग्निफिकेंट नंबर है AMD के लिए भी और हमारे लिए भी। ना उन्होंने यहाँ पर Zen 3 का जो लेआउट है उसको भी चेंज किया है। लेआउट मतलब मैं आपको बताता हूँ, पहले Zen 2, पहले Zen 2 में हमें एक CCX में 4 कोर और 16 MB की कैश वगैरह मिलती थी। तो अगर 8 कोर का CPU बनाना है तो वहाँ पर 2 CCX को यूज़ करना पड़ता था और दोनों को लिंक वगैरह करते थे, जिससे जो कैश था वो डिवाइड हो जाता था 16-16 करके और फिर उसे इंटरकनेक्ट करते थे, जिससे लेटेंसी वगैरह का इशू वगैरह थोड़ा था। लेकिन ये चीज़ Zen 3 के साथ चेंज कर दिया गया है। अब यहाँ पर एक CCX को 8 कोर और 32 MB के कैश के साथ बना दिया गया है, जस्ट डबल कर दिया गया है पहले से। तो ये सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट देगा हमें लेटेंसी वगैरह में, क्योंकि अब अगर 8 कोर का CPU बनाना है तो एक ही CCX में हमें सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो इंटरकनेक्शन वगैरह नहीं रहेगा, जिससे जो लेटेंसी है वो सिग्निफिकेंट कम होगा। स्पेशली हम गेम्स इस चीज़ को फील कर पाएंगे। AMD ने यहाँ पर टोटल 4 CPUs announce किए हैं। पहला है Ryzen 9 5950X जो कि 16 कोर 32 थ्रेड का CPU है और ये अप टू 4.9 GHz की बूस्ट फ्रीक्वेंसी निकाल के देता है, वो भी 105 TDP value के साथ में, जो कि कंटेंट क्रिएशन और गेमिंग के लिए काफ़ी बढ़िया है मैं बोलूँगा। यानी 16 कोर होने के बावजूद भी हमें कमाल की फ्रीक्वेंसी मिल रही है 4.9 GHz तक की। गेमिंग के लिए मैं बोलूँगा सबसे अच्छा रहेगा। यहाँ पर इनका जो छोटा वेरिएंट है वो है Ryzen 9 5900 जो कि 4.8 GHz की फ्रीक्वेंसी निकाल के देता है, 12 कोर 24 थ्रेड का CPU है, ये गेमिंग के लिए काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और एक 8 कोर वाला भी वेरिएंट है एज यूजुअल Ryzen 7 5800X जो कि 4.7 GHz की फ्रीक्वेंसी बूस्ट फ्रीक्वेंसी निकाल के देता है। यहाँ पर जो 6 कोर वाला जो वेरिएंट है वो है Ryzen 5 5600X जो कि 4.6 GHz की बूस्ट फ्रीक्वेंसी निकाल के देगा 65 वाट की TDP value के साथ में। अब यहाँ पर मैंने आपको पहले बताया था कि AMD ने इस बार परफॉर्मेंस के साथ साथ प्राइस भी इंक्रीज किया है। तो यहाँ पर जो 6 कोर वाला जो प्रोसेसर है जो पहले हमें मिलता था जो 3600 3600X वगैरह, वो 17-18 हज़ार रुपये के आसपास मिला करता था शायद 3600X। वो अगर मैं उससे कंपेयर करूँ तो ये 5600X अब मिलेगा, जो इसकी प्राइसिंग है वो है 26-27 हज़ार में। आप देख रहे हो प्राइस डिफरेंस कितना ज़्यादा प्राइस बढ़ गया है। मैं बस प्राइस के बारे में आखिरी में बात करूंगा, लेकिन बस ऐसे बता रहा था कि प्राइस डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। ओवरऑल परफॉर्मेंस में AMD वैसे ही आगे है, नो डाउट इसमें। और यहाँ पर AMD claim करता है कि अगर आप थर्ड जनरेशन से फोर्थ जनरेशन में शिफ्ट करते हो, मतलब उनका जो थर्ड जनरेशन का Ryzen 9 3900 XT से, वो 3900X हो XT हो, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। तो 3900 XT से आप Ryzen 9 5900X में स्विच करते हो तो यहाँ पर आपको 26% का गेमिंग इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। It's a huge number. और यहाँ पर उन्होंने जो गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह दिया है, कंपेयर किया है, वो Ryzen से Ryzen compare किया है, थर्ड जनरेशन से फोर्थ जनरेशन। यहाँ पर Intel से Ryzen ऐसा कोई कंपैरिजन नहीं हुआ है। तो इसमें आपको थर्ड जनरेशन से फोर्थ जनरेशन में आपको अप टू 26% का जो गेमिंग इंप्रूवमेंट आप देख पाएंगे। Intel और Ryzen दोनों को कंपेयर किया गया है Cinebench R20 में। Cinebench R20 में Core i9 10900K और Ryzen 9 5900X दोनों को कंपेयर किया गया, कम्पीट कराया गया। तो यहाँ पर 10900K का जो स्कोर निकल के आया वो है 544 और वहीं पर जो Ryzen 9 5900X का स्कोर निकल के आया है वो 631 It's a huge number. यानी AMD ने इंटेल को सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस में बीट तो किया ही किया, लेकिन काफ़ी अच्छे मार्जिन से बीट किया। मतलब ओवरऑल ये यही शो करता है कि AMD ने सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस भी इंटेल से अच्छी कर ली है। तो ओवरऑल जो इंटेल के पास एक यूनिक सेलिंग पॉइंट था, फास्टेस्ट गेमिंग चिप और काफ़ी अच्छी सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस, वो भी अब इन चिप्स के साथ चले जाएगा। और यहाँ पर मैं बोलूँगा कि आप इंडिपेंडेंट रिव्यू का थोड़ा वेट करना, यानी एकदम से हर चीज़ पे यकीन नहीं कर लेना कि AMD is best, यानी हर चीज़ में AMD बहुत अच्छा है। होगा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, है भी, लेकिन इंडिपेंडेंट रिव्यू एक बार देख लें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको पूरी स्टोरी वहाँ पर पता चलेगी कि हाँ किसमें कैसे आगे है और क्या परफॉर्मेंस दे रहा है। यहाँ पर मैं जो AMD के क्लेम्स हैं मैं उनको झूठ नहीं मान सकता और उनके जो प्रोमिसेस हैं उनको गलत नहीं बोल सकता, क्योंकि जिस हिसाब से उनका ट्रैक रिकॉर्ड है लास्ट 3 जनरेशन से, उनको देखते हुए लगता है कि ये सारे जो क्लेम्स वगैरह हैं वो एट the end सही होंगे। जब एम्बार्गो लिफ्ट होगा, रिव्यूज़ वगैरह आएंगे, वो ये सारे जो क्लेम्स नंबर है वो हम रियलिटी में देख पाएंगे। तो एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है इंटेल के लिए। प्लस यहाँ पर खैर हमारा तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि हमें कंपटीशन के चक्कर में काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल रही है। अब AMD की तरफ से हमें इतनी अच्छी परफॉर्मेंस तो मिल रही है, लेकिन अब इन सब परफॉर्मेंस का हमें प्रीमियम पे करना पड़ेगा। आप विश्वास नहीं करेंगे, AMD ने यहाँ पर सिग्निफिकेंट मार्जिन से अपने जो प्राइजेस हैं प्रोसेसर्स की वो बढ़ा दी हैं। यहाँ पर मैं सोच रहा था कि उनको उन्हीं प्राइस के आसपास में लॉन्च करेगा या फिर थोड़ा बहुत ज़्यादा समझ में आता है, लेकिन यहाँ पर जो प्राइस मार्जिन है, गैप है कंपेयर टू लास्ट जनरेशन, तो वो काफ़ी ज़्यादा है मैं बोलूँगा। यहाँ पर जो आपको Ryzen 9 5950X जो प्रोसेसर है वो आपको अराउंड 70,000 रुपये के आसपास में मिलेगा। अब ये कोई कंफर्म नंबर नहीं है, लेकिन जिस हिसाब से कन्वर्जन और ये वो टैक्सेस वगैरह लगते हैं उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, अराउंड 70,000 रुपीज़ के आसपास में मिलेगा। और जो 5900X processor है वो आपको 50,000 रुपीज़ के आसपास में मिलेगा। और जो 5800X है, Ryzen 7 5800X, वो आपको मिलेगा 40,000 रुपीज़ के आसपास में। और जो 6 कोर का प्रोसेसर है Ryzen 5 5600X, ये आपको मिल सकता है 26,000 रुपीज़ के आसपास में। 6 कोर के प्रोसेसर के लिए हमें एक ह्यूज मार्जिन पे करना पड़ेगा कंपेयर टू लास्ट जनरेशन। अगर मैं कंपेयर करूँ, कहाँ 18,000 रुपये, कहाँ 26,000 रुपये, तो ये चीज़ें हैं। अब ये प्राइजेज हैं वो AMD की तरफ से हैं। अब देखते हैं क्या होता है, क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ होता है, शॉर्टेज में कुछ होता है ना, सप्लाई चेन गड़बड़ा जाती है और इससे जो प्राइजेज हैं वो बढ़ जाते हैं। यही चीज़ थर्ड जनरेशन के साथ हो रहा है और अब शायद फिफ्थ जनरेशन के साथ भी ये चीज़ें हो सकती है। AMD को ये चीज़ें मेंटेन करनी चाहिए मैं बोलूँगा, क्योंकि जिस प्राइस में वो आते हैं वो प्राइस में वो मिलते नहीं हैं, महंगे हो जाते हैं तो कोई सेंस नहीं बनाता है। तो इस पर थोड़ा कंट्रोल रहना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि AMD इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दे। अब उम्मीद करने से कुछ नहीं होता, क्योंकि डिमांड इतनी ज़्यादा हो जाती है कि AMD control नहीं कर पाता है। तो प्राइस को लेके मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, जैसे कि मैंने बताया कि इंटेल अपने दो सीरीज़ को शायद एक साथ सेल कर सके मार्केट में, ये भी एक कारण है कि उसने प्राइस को कुछ ऐसा रखा है। प्लस इंटेल के पास ऐसी कोई जवाब ही नहीं है इसके लिए, तो प्राइस को काउंटर करने के लिए कुछ है नहीं, तो कुछ नहीं बोल सकते। अब जितने भी प्रोसेसर्स हैं वो ग्लोबली 5 नवंबर से अवेलेबल हो जाएंगे, तो यानी उस डेट से आप उनको परचेज कर सकते हो। तो क्या सोचते हो वैसे इसके बारे में, मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना न्यू Zen 3 के बारे में। ओवरऑल काफ़ी एक्साइटिंग प्रोसेसर्स हैं, काफ़ी कमाल के नंबर्स थ्रो किए हैं AMD ने इस बार। तो मुझे उम्मीद है कि इनके जो रिव्यूज़ वगैरह, इंडिपेंडेंट रिव्यूज़ वगैरह, वो काफ़ी अच्छे आने वाले हैं। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या है कुछ आपके मन में, वो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। सो यही कुछ है। एक बात मुझे समझ में नहीं आ रही कि AMD ने 5950X में जो कि 16 कोर 32 थ्रेड का प्रोसेसर है, वो अप टू 4.9 GHz तक बूस्ट होता है 70 MB cache, 72 MB cache के साथ में, और वो भी 105 TDP value. AMD कैसे किया आखिर ये सब?